आइए सुनते हैं यशपाल जैन जी की कहानी, कल करे सो आज कर। पांडव पांच भाई थे, उनमें सबसे बड़े थे युधिष्ठिर। वह हमेशा सच बोलते थे, इसलिए सब उन्हें सत्यवादी कहा करते थे। एक दिन युधिष्ठिर किसी काम में लगे थे, तभी कोई महात्मा उनके पास आए। उन्होंने उनसे कुछ मांगा, लेकिन युधिष्ठिर ने कहा, आज मेरे सामने बहुत काम है, आप कल आइएगा, मैं आपकी इच्छा पूरी कर दूंगा। यह सुनकर महात्मा उठकर बाहर चले गए। युधिष्ठिर के छोटे भाई भीम आनंद से भरकर दरवाजे पर खड़े थे। उन्होंने बड़े भाई की बात सुनी तो लोगों से कहा, घंटा और घड़ियाल बजाओ। उनके ये कहते ही घंटे घड़ियाल बजने लगे। युधिष्ठिर ने जब बाजों का शोर सुना तो भीम से पूछा, यह सब क्या है? भीम ने उत्तर दिया, आपने काल को जीत लिया है, उस विजय के उपलक्ष्य में ये मंगल वाद्य बज रहे हैं। युधिष्ठिर ने कुछ क्षुब्ध और कुछ विस्मित होकर पूछा, मैंने काल को जीत लिया है, ये तुमसे किसने कहा? विनत स्वर में भीम बोले, अभी आपके मुंह से सुना है। युधिष्ठिर ने और भी चकित होकर कहा, मेरे मुंह से सुना है? जी हाँ। भीम तपाक से बोले, सब जानते हैं कि आप सत्यवादी हैं, कभी झूठ नहीं बोलते। आपने अभी एक महात्मा को वचन दिया है कि कल उनकी इच्छा पूरी कर देंगे। इससे साफ है कि कल तक तो आपने काल को जीत ही लिया होगा। भीम की बात सुनकर युधिष्ठिर मुस्कुरा उठे। उन्होंने महात्मा को वापस बुलाया और उनका काम उसी घड़ी कर दिया। धन्यवाद।